नमस्कार, STUDY SIR JI में आप सभी का स्वागत है। आज हम इस वीडियो में एनसीईआरटी की कक्षा सातवीं की हिंदी पाठ्यपूरक पुस्तक बाल महाभारत कथा के बत्तीसवें अध्याय भीष्म शर-शैय्या पर इस अध्याय के महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तरों को पढ़ेंगे। वीडियो के अंत में आप सभी से एक प्रश्न पूछा जाएगा जिसका उत्तर आप कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। भीष्म शर-शैय्या पर इस अध्याय का सबसे पहला प्रश्न है, युद्ध के दसवें दिन पर अर्जुन ने भीष्म पर बाण किस प्रकार बरसाए? इस प्रश्न के उत्तर में हम लिखेंगे, युद्ध के दसवें दिन में अर्जुन ने भीष्म पर बाण शिखंडी की आड़ में बरसाए। अध्याय का दूसरा प्रश्न है, अर्जुन के बाणों के बरसाने के बाद भीष्म का क्या हाल हुआ? इस प्रश्न के उत्तर में हम लिख सकते हैं, अर्जुन के लगातार बाण बरसाने से भीष्म के शरीर में बाण ही बाण घुस गए थे। ऐसी अवस्था में ही भीष्म रथ से सिर के बल जमीन पर गिर पड़े। भीष्म शर-शैय्या पर इस अध्याय का तीसरा प्रश्न है, धरती पर गिरकर भीष्म ने अर्जुन से क्या कहा? इस प्रश्न के उत्तर में हम लिखेंगे, पितामह भीष्म अर्जुन से बोले, बेटा सिर लटक रहा है, कोई ठीक सा सहारा तो लगा दो। अध्याय का चौथा प्रश्न है, भीष्म जब शर-शैय्या पर पड़े थे तो उन्होंने अर्जुन से क्या कहा? इस प्रश्न के उत्तर में हम लिख सकते हैं, भीष्म जब शर-शैय्या पर पड़े थे तो उन्होंने अर्जुन से पानी मांगा। अध्याय का पांचवा प्रश्न है, अर्जुन ने पितामह भीष्म को कैसे पानी पिलाया? इस प्रश्न के उत्तर में हम लिखेंगे, अर्जुन ने पितामह को पानी पिलाने के लिए उनकी दाहिने बगल में पृथ्वी पर बड़े जोर से धनुष का तीर मारा, जो सीधा पाताल में जा लगा और जल का सोता फूट निकला। पितामह ने मधुर शीतल जल पीकर अपनी प्यास बुझाई। अध्याय का अगला प्रश्न है, भीष्म के शरीर त्यागने का उचित समय कब था? इस प्रश्न के उत्तर में हम लिखेंगे, भीष्म के शरीर त्यागने का उचित समय सूर्य नारायण के उत्तरायण होने पर था। आइए अब अध्याय के अगले प्रश्न को करते हैं। भीष्म ने कर्ण से क्या कहा?
इस प्रश्न के उत्तर में हम लिख सकते हैं, भीष्म ने कर्ण से कहा, बेटा तुम राधा नहीं कुंती के पुत्र हो। अकारण ही तुमने पांडवों से वैर रखा। तुम पांडवों में ज्येष्ठ हो। मेरी इच्छा है कि युद्ध में मेरे सेनापतित्व के साथ ही पांडवों के प्रति तुम्हारे बैर का भी आज ही अंत हो जाए। अध्याय का आठवां प्रश्न है, कर्ण ने भीष्म की बातों का क्या जवाब दिया? इस प्रश्न के जवाब में हम लिखेंगे, कर्ण ने कहा कि मैं जानता हूँ कि मैं कुंती का पुत्र हूँ, फिर भी मैं दुर्योधन का साथ नहीं छोड़ सकता। मेरा कर्तव्य है कि मैं अंत तक दुर्योधन के साथ रहकर ही युद्ध करूँ। अध्याय का नौवां प्रश्न है, द्रोणाचार्य सेना का संचालन करते हुए युद्ध में पांडव सेना के किन-किन वीरों से अकेले भिड़ गए? इस प्रश्न के उत्तर में हम लिखेंगे, द्रोणाचार्य सेना का संचालन करते हुए युद्ध में पांडव सेना के वीर सात्यकी, भीम, अर्जुन, धृष्टद्युम्न, अभिमन्यु, द्रुपद और काशीराज से अकेले ही भिड़ गए। अध्याय का दसवां प्रश्न है, द्रोणाचार्य के सेनापति पद ग्रहण करने के बाद दुर्योधन ने उनसे क्या कहा? इस प्रश्न के उत्तर में हम लिखेंगे, दुर्योधन ने आचार्य द्रोण से कहा कि किसी भी उपाय से आप युधिष्ठिर को जीवित ही पकड़कर हमारे हवाले कर सकें तो बड़ा ही उत्तम होगा। आइए अब अध्याय के ग्यारहवें प्रश्न को करते हैं। ग्यारहवें प्रश्न में कहा गया है, युधिष्ठिर को जिंदा पकड़वाने के पीछे दुर्योधन की क्या मंशा थी? इस प्रश्न के उत्तर में हम लिखेंगे, दुर्योधन की मंशा थी कि युधिष्ठिर को जीवित पकड़ लिया तो युद्ध शीघ्र ही बंद हो जाएगा और कौरवों की जीत होगी। राज्य का बहाना देकर जुए में फिर से हराकर राज्य वापस छीन लेंगे। अध्याय का बारहवां प्रश्न है, युधिष्ठिर के पकड़े जाने पर अर्जुन ने क्या किया? इस प्रश्न के उत्तर में हम लिखेंगे, युधिष्ठिर पकड़े गए कि चिल्लाहट से युद्ध मैदान गूंज उठा। इतने में अर्जुन ने गांडीव चलाकर बाणों से आकाश भर दिया, जिससे सारे मैदान में अंधकार छा गया। आइए अब अध्याय के अगले प्रश्न को करते हैं। भीष्म के बाद रीति नीति से कौरव सेना का सेनापति कौन बना?
कर्ण, द्रोणाचार्य, दुर्योधन अथवा दुशासन। इस प्रश्न का उत्तर आप कमेंट बॉक्स में अपने नाम और अपने शहर के नाम के साथ दे सकते हैं। सही और जल्दी उत्तर देने वाले अभ्यर्थी का नाम हम अपनी आने वाली वीडियो में डिस्प्ले करेंगे। तो इस प्रकार भीष्म शर-शैय्या पर इस अध्याय के सभी महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तरों को हमने पढ़ लिया है। आशा करता हूँ यह वीडियो आप सबके लिए मददगार साबित होगी। यदि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारे चैनल के साथ बने रहें। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।